नमस्कार दोस्तों NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के अनुसार पति और पत्नी का रिश्ता इस संसार में सबसे मजबूत रिश्ता होता है। साथ ही संसार का सबसे कमजोर रिश्ता भी यही होता है। यदि पति पत्नी के मन, विचार, वचन, कर्म और संस्कार आपस में मिल जाएं तो यह रिश्ता बहुत ही सुखद और मजबूत होता है। इसके विपरीत यदि इनमें से कोई भी गुण ना मिले तो दोनों का जीवन क्लेश से भरा हुआ होता है। पति और पत्नी को अपने वैवाहिक जीवन के सभी धर्मों, वचनों और कर्तव्यों का पूरे मन से पालन करना चाहिए। दोस्तों, दाम्पत्य जीवन में कई बार कई मुद्दों पर कई कारणों से या कभी-कभी बिना कारण से भी मतभेद हो जाना सामान्य सी बात है, जिसे पति और पत्नी को आपस में मिलकर ही सुलझा लेना चाहिए। किसी भी अन्य व्यक्ति को अपने निजी मामलों में दखल अंदाजी बिल्कुल भी नहीं करने देनी चाहिए, चाहे वो कितना ही करीब क्यों ना हो। इससे बात सुलझने की बजाय और भी ज़्यादा उलझ जाती है, क्योंकि आप सात जन्मों के बंधन में बन चुके हैं और आपने एक दूसरे को अपना लिया है, तो एक दूसरे की आदतों और कमियों को भी आपको अपनाना होगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, महाभारत के अनुसार धर्मराज युधिष्ठिर से जब यक्ष ने कुछ प्रश्न पूछे थे, तब उन प्रश्नों में से एक प्रश्न ये था कि ईश्वर ने पुरुषों के लिए बनाया हुआ सबसे उत्तम मित्र कौन सा है? तो युधिष्ठिर ने तुरंत उत्तर देते हुए कहा था कि उसकी पत्नी। पति और पत्नी के बीच में मित्रता का रिश्ता होना चाहिए। जिस प्रकार मित्र एक दूसरे से रूठ जाते हैं तो जल्दी ही मान भी जाते हैं, परंतु किसी भी कीमत पर एक दूसरे से दूर होना नहीं चाहते। एक दूसरे को उसकी अच्छाइयों और बुराइयों के साथ स्वीकार कर लेते हैं। उसी प्रकार पति और पत्नी को भी आपस में इसी तरह दोस्त बनकर रहना चाहिए। दोस्तों, कई बार देखा गया है घर में या सामाजिक स्थानों पर पति पत्नी सभी के सामने उलझ पड़ते हैं और एक दूसरे को भला बुरा कहने लगते हैं, जबकि पति और पत्नी को सबके सामने एक दूसरे के मान सम्मान का ध्यान रखना आवश्यक है। एक दूसरे के प्रति मन में चाहे कितनी भी कटुता हो, उसे सबके सामने जाहिर ना करें। इससे ये एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। साथ ही लोगों के जीवन में क्लेश, नकारात्मकता और दरिद्रता आती है, क्योंकि जहाँ पर क्लेश होता है वहाँ पर अलक्ष्मी निवास करती है। इसके साथ ही जो महिलाएं अपने पति के पीठ पीछे उसकी बुराई करती हैं, उसको अपशब्द कहती हैं, ऐसे घर से लक्ष्मी चली जाती है। इसलिए महिलाओं को इस बात का खास ध्यान रखना आवश्यक है।
दोस्तों, पति और पत्नी को एक दूसरे के प्रति निष्ठावान रहना चाहिए। चरित्र और विश्वास एक कांच का टुकड़ा होता है, उसे उतना ही जतन करके संभाल कर रखना चाहिए जितनी जतन से हम कांच को रखते हैं। जिस प्रकार कांच को एक छोटी सी भी चोट लग जाती है तो वह चकनाचूर हो जाता है, उसी प्रकार चरित्र और विश्वास पर लगी एक छोटी सी चोट भी जिंदगी भर के रिश्तों में दरार डाल सकती है। इसलिए पति और पत्नी को ही अपने चरित्र को साफ और स्वच्छ रखना चाहिए। दोस्तों, धोखा शब्द पति और पत्नी के जीवन में आना नहीं चाहिए। पराये व्यक्ति से संबंध, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, उनको पतन की ओर ले जाता है। घर परिवार के रिश्ते नाते सब कुछ बिखर जाते हैं। पति और पत्नी को एक दूसरे से कभी कुछ भी नहीं छिपाना चाहिए। पति और पत्नी एक गाड़ी के दो पहिए हैं। सांसारिक जीवन की गाड़ी में दोनों पहियों की समान आवश्यकता होती है। प्रेम, त्याग, श्रद्धा, समर्पण और सम्मान का समीकरण तभी बैठता है जब एक दूसरे के प्रति विश्वास होता है। दोस्तों, पति पत्नी को एक दूसरे से आगे निकलने की या एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कतई नहीं करनी चाहिए, बल्कि एक दूसरे के साथ कदम मिलाकर चलना चाहिए। भूल और गलतियां तो सभी से होती हैं, इसलिए सच्चे मन से माफ़ी मांगने और माफ़ कर देने से कोई भी छोटा बड़ा नहीं होता। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को अपने पति के अलावा किसी अन्य पुरुष के साथ एक ही आसन पर या एक ही वाहन पर बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए। ऐसा करने से उस व्यक्ति का चरित्र भी नष्ट हो जाता है, जिस कारण से घर में क्लेश और दरिद्रता बढ़ती है। इसलिए इस बात का ध्यान अवश्य रखें, पति को अपनी पत्नी के अलावा और पत्नी को अपने पति के अलावा किसी अन्य व्यक्ति के साथ नहीं बैठना चाहिए। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को पति के साथ अथवा पति के भोजन करने के बाद ही भोजन करना चाहिए। पति से पहले ही भोजन करने वाली स्त्री के पतिव्रता धर्म का नाश हो जाता है, जिस कारण घर में नकारात्मकता बढ़ती है और घर से सुख शांति गायब हो जाती है। इसलिए माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए पति और पत्नी को एक दूसरे का सम्मान अवश्य करना चाहिए। जो महिलाएं अपने पति के भोजन करने के पश्चात भोजन करती हैं, उनके ऊपर माँ अन्नपूर्णा की कृपा सदैव बनी रहती है। दोस्तों, एक दूसरे का ध्यान रखना और एक दूसरे के क्रियाकलापों पर नजर रखना पति और पत्नी दोनों के लिए आवश्यक है, परंतु एक दूसरे को थोड़ा सा भी समय ना देना, हमेशा ही एक दूसरे के पीछे पड़े रहना अशुभ होता है। पति और पत्नी को एक दूसरे पर कभी संशय नहीं करना चाहिए। संशय अथवा शक की वजह से ही परिवार उजड़ जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे वो कुछ कार्य जो पति और पत्नी को हमेशा ध्यान में रखने चाहिए।